नमस्कार बी एनेन में आपका स्वागत है मैं हूं मिछलिस दिवेदी पदो ही लोग सभाद चुनाओ कि तो तुम भी बढ़ चुकी है महासमर में एक से बढ़की युद्धा उतर चुके हैं जो राज माईस शुरू हो चुकी है देखाने तो नामंकन प्रक्रिया बिसुरू लोग सभाद चुनाओं में जिस दर से घुद्वं भी बजी है जिस तरह से महासमर का अगाज हुआ है और एक महावल सक्रियेट हुआ है सीधी लड़ाई के आसार दिखने लगे हैं और जिस तरह से कम समय में मात्र दो महिने के अंतराल में आप लोगों ने छलांग लगाई है कि आप वज़ा मानते हैं क्या कारण में इसको छलांग तो नहीं कहूंगा यही जनता का प्रेम है और जनता जानती है कि भरोहीं भी पहले बनारस का ही एक हिस्सा हुआ करता था बाद में चंदॉली हुआ बनारस अलग हुआ ब्रदोहीं हुआ अब इस पूरे जिले में दो लोग ऐसे एक विकास पुरुष कहे जाते हैं एक पंडिक गमला प्रिश्र पाठी जी एक पंडिक श हमारही परिवार दें हमारही शासिन्काल, कंडरज के सबकार फर उसके बाद आगे बढ़े तो हुआ हिंडाल्कों में बड़ी में इंडर्र मिल बना बनोही चीनी मिल लगा उराई ने कंबल खाणकान बना गोपी एक ईभई दोग बन बिदोए अनलों को यह इंपे और कि एक सहाब आये थे विदान सभा चुनाव में उन्होंने कहा था कि डबल एजियन की सरकार बनवा दीजे हम और आईची नीमिल चालू करने हैं आज डबल एजियन की सरकार ही बन गई लोगों ने बनवा दिया और आईची नीमिल अभी भी दुपते हां सूरो रही है मुझे अब लोगों ने बाते कहीं है मारी ललतेश जी से अब लोगों ने बाते कहीं है से बीबात हो रही है पिछले दिन वह हमारी बात होई थी हमने पूछा था भी कास का क्या होगा आपने कहा है कि वाओं को प्रात्मिक्ता मिलेगी तो विकास क्योंकि यह जो दोनों नाम आप ने लिया है कि पंडित कमला पत्तिल पाठी जी अपनित श्याम धर्मिस्रा जी इन दोनों को जब नाम आता है या कोई नाम लेता है तो विकास का परिया अपने आप जोड़ जाता है तो क्या माना जाए कि ललतेश जी भदोही के विकास के लिए इवाओं को लेकर क्या खाका पूरेगी प्रातिमिक्ता तो सर्पथम है उसके बाद रहेगी चीनी में उसके बाद रहेगा कुनिया का पक्कापुर जिसके जेवल गोष्णाएं हो जाती है उपनुकमंत्री जी आये थे हमारे आदर्मी मौरिया जी उन्होंने गोष्णा कर देती बदान समा में आज तक कुछ नहीं ह होगा लोग वहां भाइशकार करने को त्यार सर्प्रथम यह सारी चीजे रहें और उसके बाद काली उत्योग के भी है जो हमारे गुंकर समाच के लोग है उनके लिए भी बहुत ही बढ़ियां खाका त्यार है वो चुनाओ के बाद जीतने के बाद वो सौ दिन के अंदर आ कि भावी योजनाओं के बारे में बात की है कहा है कि इनकी जीत के साथ जो पंडित श्याम धर्मिश्रा और पंडित कमला पत्रिपाठी जिसके लिए जाने जाते हैं जो विकास का परियाय ये परिवार रहा है उस कड़ी को लंतेश पती आगे पढ़ाएंगे चलते चलते शिदार जी एक आखरी सवाल करते हैं आपसे एक इवा होने के नाते आप युवाओं को क्या संदेश देना चाहेंगे मैं युवाओं को यह कहूंगा कि जो बीद गया सो बीद गया अब घड़ी है साथ आने की अपना भविश्य अपने आने वाली प्रिडी का भविश्य स सभालने सुधारने और सुल्जाने का समय आ गया है इसके इवाओं से पील है कि जो बीत गया सो बीत गया अब अपने पीडी का भविश्य सुधारिये भविश्य सुधारिये भदोहीं के विकास के साथ भदोहीं को सवालिये यहां कि जो कड़ी तूट चुकी थी विकास की चाहे वो वराणसी जन्पत के दवरान ततकालिल मुख्य मंतरी पंडित कमला पत्तिर पाथी के समय रहा हो या फिर पूर्व केंद्री मंतरी पंडित श्यांधर मिस्र के समय का फिलहाल इनोंने कि वाउं से पिल की है कि उस कड़ी को आगे बढ़ाईए और भदोहीं को सवालिये तो फिर मिलेंगे आमना सामना के अगले एपिसोड में किसी और के साथ और बाते करेंगे भदोहीं लोग सभाद शित्र में महासमर्की महारण की और इस महारण में होने वाला है क्या बताइं